हेलो फ्रेंड्स कभी कभी हम लोगों का बहुत ही चटपटा सा खाने का मन होता है फ्रेंड्स तो आज मैं आप लोगों के लिए कुछ इसी तरह की यूनिक सी रेसिपी लेके आई हूँ फ्रेंड्स। इसे हम लोग बना के एक हफ़्ते तक स्टोर भी कर सकते हैं फ्रेंड्स और ये बेहद ही ज़्यादा खाने में टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स। तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स आज की मज़ेदार रेसिपी। सबसे पहले फ्रेंड्स मैंने ये तीन बॉयल आलू ले लिए हैं और आलू मैंने ठंडे लिए हैं। इन्हीं तीन आलूओं से हम चार लोगों के लिए नाश्ता बना के तैयार करेंगे फ्रेंड्स। ये मैंने एक ग्रेटर ले लिया है, इससे हम लोग अपने आलूओं को ग्रेट कर देंगे। आप चाहें तो उसको मैश भी कर सकते हैं, लेकिन अच्छे से मैश करिएगा ताकि आलू के टुकड़े ना रह जाएँ। अब फ्रेंड्स मैं ये आधा कटोरी चिवड़ा यानी पोहा ले रही हूँ, इसको मैंने भिगो के थोड़ी देर पहले रख दिया था। इसको डालने से हमारी नाश्ते में बहुत ही अच्छा क्रंच आएगा। अब तीन से चार हरी मिर्च बारीक कटी हुई मैं इसमें डाल रही हूँ फ्रेंड्स। अब इसमें थोड़ा हरा धनिया डाल दे रही हूँ बारीक कटी हुई। अब फ्रेंड्स मैं इसमें एक छोटी बारीक कटी हुई प्याज डाल रही हूँ, इसका क्रंच बहुत ही ज़्यादा इस डिश में आता है। अब मैं इसमें फ्रेंड्स सूखी धनिया दरदरी कुटी हुई मैं ले रही हूँ फ्रेंड्स। अब इसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च यानी दरदरी कुटी हुई लाल मिर्च डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें मैं जीरा आधा चम्मच के करीब डाल रही हूँ। अब इसमें थोड़ी सी काली मिर्च टेस्ट के लिए डाल रहे हैं फ्रेंड्स। अब इसके बाद मैं एक चम्मच भर के अरारोट डाल रही हूँ। इससे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारे kabab बन के तैयार होंगे। अब इसमें दो चम्मच भर के मैं बेसन डाल रही हूँ। इसका भी टेस्ट बहुत ज़्यादा हमारे kabab में आएगा। अब इन सारी चीज़ों को डालने के बाद मैं नमक टेस्ट के हिसाब से डाल दे रही हूँ फ्रेंड्स। अब इसमें मैं आधा चम्मच के करीब गरम मसाला डाल रही हूँ और इस तरह से इन सारी चीज़ों को हम लोग अच्छे से मैश कर लेंगे। इसमें किसी पानी वानी का यूज़ नहीं करना है फ्रेंड्स और सिर्फ ऐसे ही ये आलूओं के साथ हम लोग इसको मैश कर देंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा एकदम अच्छी तरह से डो लग के तैयार हो चुका है। अब हाथों में थोड़ी सी चिकनाई यानी तेल लगा के इसके हम लोग kabab बना के तैयार कर लेंगे। जब भी छोटी मोटी भूख हो फ्रेंड्स या फिर बच्चों के टिफ़िन में देना हो या शाम को चाय के साथ आप लोगों को खाना है, इसे बना के आप लोग रख सकते हैं और फिर खा सकते हैं। और इसको हम लोग एक हफ्ते तक बना के स्टोर भी कर सकते हैं। मैं आगे बताती हूँ फ्रेंड्स किस तरह स्टोर करना है। और ये देखिए, ये हमारे सारे kabab बन के तैयार हो चुके हैं। तो चलिए हम लोग दूसरी तैयारी कर लेते हैं फ्रेंड्स। अब मैंने एक कटोरी ले ली है और इसमें दो चम्मच मैं मैदा ले रही हूँ फ्रेंड्स। और मैदे में थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक हम लोग घोल बना के तैयार करेंगे। और इस तरह से ये देखिए अभी फ्रेंड्स ये गाढ़ा है, इसमें थोड़ा और पानी डालेंगे और इसमें थोड़ा और मैंने पानी डाल दिया। इसका हम लोगों को एक पतला घोल बना के तैयार करना है। और ये देखिए, ये हमारा घोल बन चुका। अब इसको साइड में रख देते हैं फ्रेंड्स। अब ये मैंने नमकीन ले लिया है, जो आलू भुजिया आती है, बस वही मैंने पाँच रुपये वाले दो पैकेट ले लिए हैं। इसी से हमारे डिश में यानी kabab में बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है। अब एक kabab लेंगे और जो हमने घोल बनाया था उसमें डाल देंगे और डालने के बाद अच्छी तरह से डिप करने के बाद हमने जो नमकीन लिया है यानी आलू भुजिया फ्रेंड्स, उसमें हम लोग अपने kabab को अच्छी तरह से कोट कर देना है। अच्छी तरह से दबा दबा के कोट करना है ताकि नमकीन इस पर अच्छी तरह से चिपक जाए फ्रेंड्स। देखिए कुछ इस तरह से। अब मैं आप लोगों को एक और बता दे रही हूँ, ये हम kabab एक लेंगे और जो हमने घोल बना के तैयार किया मैदे का, उसमें अच्छी तरह से इसको डिप कर लेंगे। और फिर ये जो हमने नमकीन लिया है इसमें अच्छी तरह से अपने kabab को कोट कर देना है फ्रेंड्स। आप चाहें तो नमकीन की जगह पतली वाली सेवई का भी यूज कर सकते हैं। और इस तरह से फ्रेंड्स सारे kabab हम लोग बना के तैयार कर लेंगे। और इसी तरह फ्रेंड्स आप लोग इसको रख के फ्रीज़र में एक हफ्ते तक आप इसको स्टोर कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स मैं थोड़ा सा तेल ले रही हूँ, मैं इसको सेलो फ्राई कर रही हूँ। आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। और इस तरह से एक एक करके जितना हमारा kabab आ पाएगा उसमें डाल देंगे। और थोड़ी देर सेकने के बाद इसको पलट पलट के हम लोगों को अच्छी तरह से दोनों तरफ से सेक लेना है गोल्डन होने तक। फ्रेंड्स ये नमकीन इसके ऊपर लगाने से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनेंगे और क्रंची भी बनेंगे। और इस तरह से देखिए पलट पलट के मैं इसको सेक ले रही हूँ। एकदम सुनहरा होने तक हम लोग इसको सेकेंगे और मीडियम आंच पे सेकना है फ्रेंड्स। और ये देखिए कितना प्यारा कलर आ चुका है हमारे kabab का। अब हम लोग एक एक करके सारे kabab निकाल लेंगे फ्रेंड्स। इसको आप लोग एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा, बेहद ही टेस्टी बनते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा क्रंची लगते हैं और बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। तो आप लोग एक बार ज़रूर से ये यूनिक सी रेसिपी ट्राई करिएगा फ्रेंड्स। तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। हाँ फ्रेंड्स, कोई आप लोगों का कमेंट हो तो ज़रूर से करिएगा। और चलिए मिलते हैं इसी तरह की मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।